अपने पास है लो तो इंаш आ को नहीं सम्टक्टर है ऐसा हम आं लेते हैं कि इस कंदश्क्टर से टोटल करेंट जा रहा है ऐगा कई इसे अज़ा है रहा है आप अब आई जो करेंट है वह एसा नहींर एक दिनीद्रानि के ऐख बैडर एक पूर्ब cross section से flow करता है जैसे मैं कहा हूँ कि यह पूरा cross section है इस cross section के हर point से charges बाहर निकल रहे होंगे ठीक है तो एक term defined किया जाता है इसको हम लोग कहते है current density current density को J से denote करते हैं और यह एक vector quantity होता है यह कहा जाता है current flowing per unit cross sectional area जो conductor है उसका unit cross sectional area से जितना current flow करेगा उसको हमनों current density करते हैं यानि J को लिखा जाएगा i divided by a अगर इसको vector form में लिखना हो तो लिखा जाता है i is equal to J dot a current density जो है एक vector quantity होता है हमें पता है कि area है वो भी vector quantity होता है तो current density का direction लिया जाता है किदार current flow के direction में है इट है डारेक्शन के लॉंग करेंट फ्लो के डारेक्शन में जे है और एरिया का डारेक्शन लेते हैं surface के perpendicular अगर यह surface है तो surface के perpendicular यह एरिया का direction हो गया और current के direction में जे का direction होता है अगर दोनों पहले से parallel है तो just multiply कर देंगे तो current की value निकल जाएगी J into A यह जो है यह current की value बता देगा अगर यह दोनों parallel है तो ठीक है वैसे अभी हमनों जानते हैं कि जब भी दो वेक्टर के बीच में डॉट पोड़क्ट आता है तो उसमें करते क्या है दो वेक्टर का component एक direction में निकाल के multiply कर देंगे यह जे के direction में एरिया का में निकाल के multiply कर देंगे जैसे कि हम लोग और फाइंड करते हैं एक डॉट इस फर्मूला होता है तो फोर्स के direction में displacement का component लेकर multiply कर देते हैं यह displacement के direction में फोर्स का component लेकर multiply कर देते हैं वैसे यहां भी करना होता है तो जैसे कि हमने यहां पर देखा कि जो करेंट का फार्मूला आया था यहां पर यह फार्मूला था यह इसको मैं लिख लेता हूं I is equal to n e square tau divided by m e into a into e है ना यहां जो फार्मूला है current का मैं इसको दुबारा वहां पर लिख रहा हूं यहां पर तो इसमें से देखेंगे कि अगर area को इधर ले आएंगे i by a इधर आएगा n e square tau divided by m e m e क्या है mass of electron into electric field तो यह जो quantity है यह तो हो गया current density और यह एक वेक्टर क्वांटिटी है यह देखेंगे यह जो quantity है यह actually मैं बताएगा conductivity यह जो सिग्मा है इसका value हमने निकला था 1 by rho यानि कि a n e square tau by m e exactly यह quantity यहां पर है तो इसको मैं लिख सकता हूँ sigma into electric field तो current density का direction और electric field का direction एक ही direction में होता है electric field का direction में current flow करता है और current के direction में current density होता है जैसे कि मैंने यहां पर बता है